Hello friend, welcome back to my channel Indian Beti Nidhi. Friends, आज हम उबालेंगे सिंघाड़े दो तरीके से आपको बताऊंगी। आप मेरे चैनल में नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि चैनल की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। फ्रेंड्स, हम यहाँ सिंघाड़ा उबालने की दो तरीके बताएंगे फ्रेंड्स, जो बहुत ही आसानी से घर में उबल जाते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा फ्रेंड्स। यहाँ मैंने एक कुकर लिया है, प्रेशर कुकर, और मैं इसमें आधे सिंघाड़े उबाल कर बताऊंगी। पहले एक तरीके से, फिर मैं दूसरे तरीके से भी बताऊंगी। घर में बहुत आसानी से इस उबल जाएंगे। इसमें एक गिलास पानी डालना है। सिंघाड़ों को पानी में डुबाना नहीं है, बस हल्का पानी डालना है ताकि बस नीचे पानी तली पे रहे। इस तरीके से देखिए, हल्का पानी दिख रहा होगा आपको, सिंघाड़े डूबे नहीं हैं। बस इतना ही पानी डालना है और प्रेशर लगाना है मीडियम आंच पर एक। ये देखिए, एक प्रेशर आ चुका है, निकाल लेंगे, प्रेशर खोल लेंगे। और ये देखिए हमारे सिंघाड़े उबल चुके हैं। आप देखिए पानी ही उतना का ही उतना ही है और ज़्यादा ही हो गया है पानी, क्योंकि सिंघाड़े खुद भी अपना पानी छोड़ देते हैं। ये देखिए, अब हम इसे पानी से बाहर निकाल लेंगे फ्रेंड्स और ठंडा करके छील के देखेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया उबला हुआ है, घर में आसानी से उबल जाता है फ्रेंड्स। अब हम इसे पानी से निकाल लेंगे एक छन्नी में लेकर के। घर पे उबालते हैं फ्रेंड्स तो बहुत गीले गीले से हो जाते हैं हमारे कच्चे सिंघाड़े। तो आप इस तरीके से उबाल के देखिएगा, आपको बिल्कुल मार्केट स्टाइल से उबले हुए सिंघाड़े मिलेंगे। ये देखिए, अब ठंडा होने दीजिएगा फ्रेंड्स। तो ठंडा होने के बाद इसे थोड़ा सा फिर खोलिएगा। ये देखिए पानी, इतना पानी मैंने डाला था उतना ही पानी इसमें है। और अब मैं आपको दूसरा तरीका फ्रेंड बताऊंगी, तो वीडियो को पूरा देखिएगा फ्रेंड्स। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप कैसे उबालते हैं घर में सिंघाड़े। अब मैं फिर प्रेशर कुकर लूँगी, उसमें जो बचे हुए मेरे आधे सिंघाड़े थे उनको फिर से हम लेंगे। और अब मैं एक यूनिक तरीका आपको बता रही हूँ, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इससे और भी अच्छे सिंघाड़े हमारे घर पे ही उबल जाते हैं बहुत ही आसानी से और टाइट रहते हैं सिंघाड़े बिल्कुल। चलिए मैं बताती हूँ कि कैसा, वीडियो पूरा देखिएगा फ्रेंड्स। यहाँ पे मैंने एक पानी ले लिया है। अब मैं एक टॉवल ले लूँगी, आप किचन का किचन टॉवल या कुछ भी ले लीजिएगा और बस इसको पानी में डुबा दीजिएगा। और ये तरीका बहुत ही यूनिक है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई करिएगा आप। और बस हल्का सा पानी इसमें से हमें निकाल देना है, टॉवल से बिल्कुल पानी नहीं निकाल देना है, बस हल्का पानी निकाल देना है। टॉवल में थोड़ा सा हल्का पानी बस निकालना है और बस इसी तरह से कुकर के ऊपर हम इसे टॉवल को ढक देंगे। ये देखिए इस तरीके से बस हो गया, कोई पानी नहीं डाला है हमने इस पर। अब हम प्रेशर कुकर को बंद कर देंगे फ्रेंड्स और वही फिर मीडियम आंच पे हम इसे रखेंगे और एक प्रेशर आने देंगे।
एक प्रेशर आ, आ चुका है फ्रेंड्स। अब हम इसे खोलेंगे। ये देखिए खोल रहे हैं हम और ये देखिए हमारे सिंघाड़े उबल चुके हैं। हमने इसमें कोई पानी नहीं डाला था फ्रेंड्स, लेकिन इसमें पानी निकला है। ये देखिए बिल्कुल थोड़ा सा पानी निकला है क्योंकि ये सिंघाड़े का ही पानी है। और ठंडा होने जाने दीजिए फ्रेंड्स। इसके बाद थोड़ा सा देखिए मैंने पेपर पर रख दिया था, ठंडा हो चुके हैं ये। अब इसे छीलेंगे फ्रेंड्स। ये बहुत ही आसान तरीका है घर में ही सिंघाड़ा उबालने का फ्रेंड्स, बहुत ही आसानी से उबल जाता है। कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा कैसे उबालते हैं। ये देखिए बिल्कुल टाइट सिंघाड़े हमारे उबले हुए हैं और इसे हमने छील लिया था। ये देखिए बिल्कुल मार्केट स्टाइल में जैसे सिंघाड़े मिलते हैं ना, वैसे ही घर पे आप आसानी से उबाल सकते हैं। ये देखिए खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। आप कच्चे सिंघाड़े घर पे लाइए और बनाइए, कमेंट में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। Thanks for watching.